Hey guys, welcome to success Dilip. मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों एक बहुत बड़ी अपडेट लेकर आया हूं आप सभी कैंडिडेट के लिए, ITI diploma B BTech students के लिए बम्पर सरकारी नौकरी की भर्ती की जानकारी को लेकर। देखिए गाइस, यहाँ पर आपको पता है कि 10 लाख की जो वैकेंसीज है, यानी कि जो हमारे पीएम मोदी ने कमेंटमेंट दी थी उसकी सब कुछ स्टार्ट हो चुकी है, वैकेंसी आने भी शुरू हो चुकी है। पच्चीस हज़ार की जो नौकरी जॉब नोटिफिकेशन है वो निकल भी चुकी है। एसएससी जीडी की अभी रिसेंटली निकली है, दस लाख में से वैकेंसीज आ चुकी है, पचहत्तर हज़ार को उस दिन साइन भी किया गया था। तो सबसे बड़ी बात यहाँ पर यह आती है कि for ITI diploma B BTech वालों के लिए किस डिपार्टमेंट से भर्ती है जो निकलने वाली है और कितनी पोस्ट पर भर्ती होगी। जहाँ पर हम जिक्र करेंगे कोल इंडिया का, रेलवे में तो सबसे ज़्यादा भर्ती होगी, एक एक पॉइंट यहाँ पर मैं डिस्कस करूंगा। उसके बाद सेल की कितनी होगी, डीआरडीओ हो गया, इसमें BHEL, डीएआई यानी कि डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी, परमाणु ऊर्जा विभाग से जितने भी आपके डिपार्टमेंट है लाइक बीएआरसी हो गया, या फिर आपका देख सकते हैं इसमें एनएफसीज हो गया, एनएडीसी जितने भी आपकी इसको डिवीजन है। ISRO से, ISRO से वैकेंसीज नहीं आई है, सो ISRO से बम्पर भर्ती आने वाली है। इंडियन ऑयल की भर्ती होगी, डीएमआरसी यानी कि दिल्ली मेट्रो की तरफ से जो वैकेंसीज तीन साल से अटकी पड़ी है उसकी वैकेंसीज निकलने वाली है, एन ongc। जी हाँ दोस्तों, इस तरह से अलग अलग कई सारे और भी डिपार्टमेंट है, like airport authority of India limited है, हेल्थ सेक्टर में वैकेंसीज है। उसके बाद यहाँ पर रिसेंटली गेल में वैकेंसी है, पावर सेक्शंस में, पावर ग्रिड में वैकेंसीज है, एनटीपीसी में रिक्रूटमेंट है। सो मोस्टली मैं जितने भी कवर करने वाला हूं टेक्निकल फील्ड को कवर करूंगा, ITI, diploma, B BTech. Non technical के लिए अलग से वीडियोस बनाऊंगा, क्योंकि मेरे स्टूडेंट जो है ये मैक्सिमम यही है, ITI, diploma students and BTech. तो चलिए मैं Official Notification के जरिए आपको बताऊंगा कि किस डिपार्टमेंट से कितनी वैकेंसीज निकलने वाली है, आपको किस बेसिस पर तैयारी करनी चाहिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो ये वो Official Notification है जो कि पीएमओ द्वारा रिलीज की गई है, यानी कि प्राइम मिनिस्टर ऑफिस द्वारा। यहाँ पर टोटली बताया गया कि 10 लाख वैकेंसीज में से किस डिपार्टमेंट से कितनी पोस्ट पर वैकेंसीज आने वाली है। सो एक टू एक, वन टू वन डिपार्टमेंट में डिक्लेयर करने वाला हूँ। सबसे पहले मैंने इसमें बनाया था कि ALP Technician का, बट यहाँ ऑल डिपार्टमेंट जो ITI diploma डिग्री होल्डर्स को तैयारी करनी चाहिए किस डिपार्टमेंट में मुझे जाना है, वहाँ सब में अप्लाई कर सकते हैं। तो उसके लिए यहाँ पर बेझिझक मैं बताने वाला हूँ। यहाँ पर वेरियस डिपार्टमेंट पहले नजर आएगी, जिसको कि टेंथ पास, ट्वेल्थ पास या नॉर्मल डिग्री जो जैसे करते हैं ना, जैसे एमए हो गया, बीए, बीएससी, बीकॉम वगैरह करते हैं, तो ये सब के लिए रिक्रूटमेंट यहाँ पर आती है। मैं बात कर रहा हूँ सबसे पहले यहाँ पर टेक्निकल फील्ड में। टेक्निकल फील्ड में जो यहाँ पर केमिकल और पेट्रोकेमिकल्स में वैकेंसीज गाइस, यहाँ से भी रिक्रूटमेंट आएगी आपकी। केमिकल, पेट्रोकेमिकल्स कई सारी इंडस्ट्रीज होती है गवर्नमेंट द्वारा। 72 पोस्ट पर है। सिविल सिविल एविएशन में जो वैकेंसीज है यहाँ पर 917 पोस्ट पर इसमें बी B-Tech वालों के लिए निकलती है, एक बहुत बड़ी डिपार्टमेंट है। उसके बाद आ जाते हैं कोल इंडिया। कोल इंडिया जो है गाइस एक बहुत बड़ी डिपार्टमेंट है, लेकिन मुझे देखकर हैरानी हो रही कि मात्र 170 पोस्ट पर यहाँ पर वैकेंसी का डेटा क्यों है, क्योंकि ऑलमोस्ट मैं बात करूँ कि कोल इंडिया में वैकेंसीज आई नहीं है इतने सालों से, और भी जब निकल रही है तो 170 पोस्ट पर मात्र वैकेंसीज निकल रही है। इसका पता नहीं है यार कोल इंडिया का क्या फ्यूचर है, बट इतना जान लो कोल इंडिया से भी भर्ती आने वाली है। फिलहाल तो 170 है, उसके बाद इंक्रीजमेंट होगी वो तो नहीं पता। कॉमर्स में यहाँ पर बीकॉम के लिए वैकेंसीज है, कंज्यूमर कॉर्पोरेट आप देख सकते हैं। उसके बाद आ जाते हैं डिफेंस में। डिफेंस में सिविलियन की पोस्ट है, यहाँ पर सबसे ज़्यादा वैकेंसी ITI और Diploma के लिए निकलती है। Diploma के लिए जो एसएससी ऑफिसर इंडियन नेवी में निकलती है, और ITI वालों के लिए जो निकलती है ट्रेड्समैन मेट की, और कई सारी पोस्ट होती है डिफेंस में, एयरफोर्स की भी आती है। अदरवाइज यहाँ पर देख सकते हैं इंडियन नेवी में ग्रुप सी लेवल की पोस्टें आती है। ये सबसे ज़्यादा वैकेंसीज है यार, सबसे ज़्यादा मतलब बहुत ज़्यादा वैकेंसी है। दो लाख चौंसठ हज़ार सात सौ छः पोस्ट पर भर्ती है जो सिर्फ डिफेंस से निकलने वाली है। डिफेंस यानी कि सिविलियन, और जहाँ पर सिविलियन आ जाता है वहाँ पर ITI टेंथ पास Diploma वाले एलिजिबल होते हैं, ये चीज़ याद रखना। नेक्स्ट जो टेक्निकल फील्ड होगी वो आपकी हैवी इंडस्ट्रीज होगी। हैवी इंडस्ट्री में जितने भी आ जाते हैं BHEL वगैरह कई सारी डिपार्टमेंट है। 96 पोस्ट पर यहाँ पर परमानेंट जॉब्स की निकाली गई है, बट ये बहुत कम है क्योंकि इससे ज़्यादा वैकेंसीज अभी रिसेंटली निकल चुकी है 60 पोस्ट पर, और कई सारी भर्ती जो BHEL से है वो निकलने वाली है। तो ये एक चीज़ मानो कि हायर एजुकेशन से रिलेटेड होती है। देन वैकेंसी है फिर आपकी होम अफेयर्स। अब होम अफेयर्स में कौन कौन सी पोस्ट आएगी ITI Diploma स्टूडेंट्स के लिए कई सारी पोस्टें आती है। आईबी भी मान लो, इंटेलिजेंस ब्यूरो, उसमें भी Diploma की आती है, B-Tech की आती है, जो अभी हाल ही में निकली है। हाल ही में कुछ सारी पोस्टों का जिक्र हुआ है क्योंकि 25 लाख में से कई सारी, सॉरी 10 लाख में से पच्चीस हज़ार से भी ज़्यादा वैकेंसी निकल चुकी है। यहाँ पर एक लाख तैंतालीस हज़ार पाँच सौ छत्तीस पोस्ट होम अफेयर्स से होती है। कई सारी पोस्टें डिफेंस लेवल में भी इसमें ऐड की जाती है। नेक्स्ट वैकेंसी है माइंस में। माइंस में, कोल माइंस में अभी हाल फिलहाल में वैकेंसी आई है झारखंड में, और कई सारी वैकेंसीज है माइंस में देखने को मिलेगी, जो कि सात हज़ार तिरसठ पोस्ट पर जो वैकेंसीज है वो माइंस में निकलने वाली है, जिसमें से Diploma और बी B-Tech वाले एलिजिबल होते हैं। Diploma माइनिंग हो गया, डिग्री से माइनिंग कर रखी है तो अप्लाई कर सकते हैं। अब नेक्स्ट जो टेक्निकल होगी वो आपकी पेट्रोलियम एंड नेचुरल गैस से होगी। अब पेट्रोलियम नेचुरल गैस में सभी आ जाती हैं, जैसे मैंने ONGC का जिक्र किया है, Hindustan petroleum, Bharat petroleum, Indian oil हो गया, इंडियन ऑयल से रिलेटेड कई सारी है, लेकिन यहाँ पर 122 पोस्ट है और कई सारी पोस्टें की वैकेंसी इंडियन ऑयल निकाल चुकी है, तो इसमें भी वैकेंसी आपको देखने को मिल सकती है, मिल सकती है नहीं मिलेगी ही, क्योंकि पोस्टें यहाँ पर आउट कर दी गई है। उसके बाद आ जाता है यहाँ पर एक पोस्ट में वैकेंसी जो इंडिया पोस्ट से निकलती है, उसमें तो टेंथ पास वाले अप्लाई कर सकते हैं। पावर, अब यहाँ पे पावर में एनटीपीसी हो गया, पावर ग्रिड हो गया, अदरवाइज यहाँ पर जो पावर सिलेक्शन से रिलेटेड हो जितने भी पावर प्लांट हैं वो सबसे वैकेंसीज यहाँ पर निकलने वाली है। जैसे आपकी बीआरसी सब हो गया, एनएफसी हो गया, यहाँ से वैकेंसीज है 790 पोस्ट। तो आपकी पावर प्लांट से वैकेंसीज या फिर मिनिस्ट्री ऑफ पावर से वैकेंसी 790 पोस्ट पर जो है वो निकलने वाली है। उसके बाद आ जाते हैं सबसे बड़ी पोस्ट रेलवेज। अब रेलवेज में यहाँ पर दो लाख तिरानवे हज़ार नौ सौ तैंतालीस पोस्ट पे, जो कि सबसे बड़ी भर्ती है, हिंदुस्तान की सबसे बड़ी भर्ती होगी गाइस, जो कि रेलवे की फिर से निकलने वाली है। इसमें पोस्टें सबसे ज़्यादा ALP और Technician की होगी। मैं बता चुका हूँ पहले भी कि ALP Technician की जो भी तैयारी करने वाले हैं तैयारी स्टार्ट कर दो, क्योंकि अब रेलवे आपको मौका नहीं देगी, 2024 तक ही मौका मिलेगा, क्योंकि इलेक्शन है, इसका मेन दिखावा भी इलेक्शन है। मैं मान सकता हूँ कि इलेक्शन के लिए ही इतनी पोस्टों को यहाँ पर रिक्रूट कर रही है, बट 2024 से ज़्यादा नहीं भागेगी, अभी कोरोना नहीं है, तो आराम से आप तैयारी करो, लेकिन तैयारी स्टार्ट कर दो। फिर ग्रुप डी की वैकेंसी इसमें भी है, जो कि ITI वालों के लिए यार, तो ITI वालों के लिए इस डिपार्टमेंट जो 10 लाख भर्ती होने वाली है ना, वो मोस्टली ज़्यादा वैकेंसी है। रिवेन्यू डिपार्टमेंट में, रिवेन्यू डिपार्टमेंट में भी ITI Diploma B-Tech की वैकेंसीज निकलती है। आठ अस्सी हज़ार तैंतालीस पोस्ट पर रिक्रूटमेंट है। रिवेन्यू में अभी एसपीएम, सीआईएल वगैरह कई सारी पोस्टें हैं जो कि आप मान लेते हैं। देन आपको मिल जाएगी उसके बाद रोड एंड ट्रांसपोर्ट हाईवे में, इसमें भी ITI Diploma Technician की वैकेंसीज आएगी। उसके बाद यहाँ पे आता है साइंस एंड टेक्नोलॉजी में, साइंस एंड टेक्नोलॉजी में यहाँ पर देख सकते हैं 8,543 पोस्ट पर जो भर्ती है वो आने वाली है। इसमें भी आपके पास ITI Diploma डिग्री एलिजिबल होंगे। जो पोर्ट्स होते हैं, बंदरगाह हो गया, शिपिंग इंडस्ट्री, वाटरवेज हो गया, वहाँ पर भी आप सबके लिए वैकेंसीज होती है, जो कि 10,000 से ज़्यादा वैकेंसीज होगी। देन आपको मिल जाएगी स्किल डेवलपमेंट इंटर्नशिप के लिए यहाँ पर वैकेंसी आती ही रहती है दिन रात। फिर आपकी स्पेस यानी कि ISRO, भैया ISRO देख लो यार, जो भी तैयारी करने वाले हैं यहाँ पर 2106 इतनी पोस्टें वैकेंट हैं ISRO में, जो कि आपको निकलने वाली है। स्पेस, मिनिस्ट्री ऑफ स्पेस यही आपका जो ISRO से वैकेंसीज आएगी। That is great opportunity ITI diploma degree student, तैयारी स्टार्ट कर दो, वैकेंसीज आने वाली है। स्टील हो गया, स्टील में मात्र 57 वैकेंसी का जिक्र किया गया, बट ऐसा है नहीं, वैकेंसी बहुत निकलती है। स्टील, स्टील यानी कि दुर्गापुर स्टील प्लांट से वैकेंसीज निकलने निकल चुकी है, दुर्गापुर से, सॉरी राउरकेला से निकली है, दुर्गापुर से निकलने वाली है और बोकारो स्टील प्लांट से निकलने वाली है। तो ये दोनों प्लांट से बहुत बहुत बम्पर भर्ती आएगी, उसके लिए तैयारी स्टार्ट कर दो, ये जिक्र किया गया आप सभी कैंडिडेट के लिए। एंड कई सारी वैकेंसीज है और ये मिनिस्ट्री है, ये मिनिस्ट्री के अंडर में ही बहुत सारे रिक्रूटमेंट जो मैंने जिक्र किया, ONGC हो गया, गेल हो गया, ISRO हो गया, या फिर BARC जो आपका मैंने मिनिस्ट्री ऑफ पावर का नाम लिया था, रेलवेज, डीआरडीओ, बेसिकली डीआरडीओ से वैकेंसीज आ चुकी है और बम्पर भर्ती दे रही है, इसका प्रूफ भी आपके पास। ओके, तो तैयारी स्टार्ट कर दो। जितने भी स्टूडेंट एलिजिबल हैं और जितने भी स्टूडेंट एलिजिबल नहीं, जितने भी ITI Diploma डिग्री कर रहे हो, अपनी तैयारी जारी रखो। सबसे पहले अपने ट्रेड को पढ़ो, ब्रांच को पढ़ो, आराम से कोई ना कोई 2024 तक जॉब लेके जाओगे, क्योंकि बहुत भर्ती निकलने वाली है आपकी। तो बेसिकली यही डिटेल्स बतानी थी कि किस डिपार्टमेंट से कितनी पोस्ट पर वैकेंसीज है ये 10 लाख के अंदर में, और जितने भी डाउट्स है आप कमेंट कर सकते हैं, हेल्प की जाएगी। इस नोटिफिकेशन को success Dilip Telegram Channel से ज्वाइन कर लीजिएगा गाइस। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।